हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं uttarakhand के bsc nursing, ANM, GNM, BSc paramedical और एमएससी पैरामेडिकल का जो कोर्स है उसका जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके Exam Pattern की हम पूरी बात करेंगे, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट की है कि जो Exam Pattern चेंज हो चुका है जैसे कि bsc nursing का या बाकी कोर्सेज का, तो प्लीज़ उस पर एक वीडियो बना दीजिए, ठीक है। तो मैं आपके लिए सारी कंप्लीट डिटेल्स ले आया हूँ, तो इस वीडियो को प्लीज़ ध्यान से देखना, एंड तक देखना, ताकि आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से पता लग जाए, ठीक है। तो जैसे कि आप सभी को पता है, कल से, कल रात से जो है लेट नाइट जो है आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है, ओपन हो चुका है। उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा कि कैसे फॉर्म फिल करना है, ठीक है। तो कंफर्म है कि आपका जो एग्जाम है वो तो होना ही है ट्वेंटी और ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को। अब पैटर्न में इन्होंने चेंज किया है तो देख लेते हैं क्या क्या चेंज किया है। तो पहले अगर हम बात करें bsc nursing की, ठीक है, तो bsc nursing का जो कोर्स है उसका जो एग्जाम है वो होगा आपका ग्यारह तारीख, वो इक्कीस तारीख को, ठीक है, इक्कीस तारीख को संडे, इक्कीस नवंबर को। तो दस बजे से बारह बजे तक ये आपका पेपर होगा इसका। और इसमें इन्होंने पांच सब्जेक्ट कर दिए हैं। पहले क्या होता था, पिछले साल तक तीन ही सब्जेक्ट आते थे, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ओके। और हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता था, इस साल भी हंड्रेड मार्क्स का पेपर है और दो आवर का पेपर होगा, यानी कि दो घंटे का पेपर है, सौ मार्क्स का पेपर होगा। हर क्वेश्चन जो है एक नंबर का होगा, ठीक है। और इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि जो भी एग्जाम हो रहा है, चाहे वो bsc nursing का हो, एएनएम का हो, जीएनएम का हो, पैरामेडिकल का हो, किसी भी एग्जाम में आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप सभी से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप सारे ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आएंगे, भले ही आप, आपको अगर नहीं भी आता है तो तुक्के जरूर लगा कर आएंगे कि कोई ना कोई तो भले ही सही हो जाए, ठीक है। तो पिछली बार तक क्या होता था, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी होता था। इस बार इन्होंने क्या कर दिया, दो एडिशनल सब्जेक्ट इसमें जोड़ दिए हैं, जो कि आपका इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड, ठीक है। अब देखिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड सभी सब्जेक्ट से जो है बीस बीस क्वेश्चन आएंगे और हर क्वेश्चन जो होगा एक मार्क्स का होगा, तो आपके सौ नंबर हो गए, ठीक है। अब बच्चे जो हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तो अच्छे से पढ़ लेंगे, इंग्लिश भी थोड़ा बहुत पढ़े लेंगे, लेकिन उनको प्रॉब्लम होगी नर्सिंग एप्टीट्यूड पे। तो उस पर भी मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा कि नर्सिंग एप्टीट्यूड आपको किस तरीके से पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ठीक है। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना, ओके। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने यहाँ पर पॉइंट लिखे हैं कि ये मैंने आपको बताई दिया कि सौ प्रश्न होंगे, दो घंटे का आपका एग्जाम होगा, चार ऑप्शन होंगे एक क्वेश्चन के, और गलत उत्तर देने पे या आप तीन चार उसमें ऑप्शन फिल कर देते हो तो कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सही आंसर देने पे आपको एक मार्क्स मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है एएनएम। तो एएनएम का एग्जाम जो है आपका वो होगा बीस तारीख को, बीस नवंबर को, यानी कि सैटरडे को, और ये भी दस से बारह बजे तक होगा। और इसमें भी क्या है आपके, इसमें चार सब्जेक्ट आएंगे, यानी कि पहला आपका हिंदी, फिर एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, और ये आपका हो गया सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस हो गया, और सामान्य अध्ययन या सामान्य ज्ञान यानी कि जनरल नॉलेज, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आएगा, हिंदी आएगा, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आएगा, और आपका जनरल साइंस आएगा, और जनरल नॉलेज आएगा। ओके, तो हिंदी जैसे आपके बीस, 20 क्वेश्चन होंगे हिंदी के, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के 20 क्वेश्चन होंगे, जनरल साइंस के 20 क्वेश्चन होंगे और जीके के 40 क्वेश्चन होंगे। तो आपको अपनी जीके पर फोकस करना है अगर आप एएनएम पर, एएनएम का एग्जाम दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर 40 क्वेश्चन आ रहे हैं जीके के, ठीक है। तो काफी ज्यादा मैटर करते हैं 40 क्वेश्चन, इसलिए जो है आप अपने थोड़ा बहुत करंट अफेयर्स को भी पढ़ें और बाकी जो आपकी स्टैटिक जीके है उसको भी अच्छे से पढ़ें, ठीक है। अब यहाँ पर भी इसके बाद जो है हमारी वो है जीएनएम, ठीक है। तो जीएनएम का कोर्स जो है इसका जो एग्जाम होगा ये भी आपका 20 तारीख को ही होगा। इसमें क्या क्या आएगा, इसमें आएगा हिंदी, इंग्लिश, ठीक है, बेसिक हिंदी आएगी, बेसिक इंग्लिश आएगी, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आएगी और जनरल साइंस आएगी और जनरल नॉलेज आएगी। ओके, तो इसमें जो है आपका हिंदी इंग्लिश से 10-10 क्वेश्चन होंगे और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन होंगे और जनरल साइंस और जीके से 30-30 क्वेश्चन होंगे। तो आप जैसे कि देख सकते हैं जीके और जीएस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, तो इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। ओके, तो ये भी जो है आपका 100 नंबर का पेपर होगा, हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा और 2 घंटे का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। बात करते हैं अगले कोर्स की, वो है हमारा पैरामेडिकल कोर्स। पैरामेडिकल यानी कि बीएससी, जो पैरामेडिकल कोर्स में बीएससी करना चाहते हैं उनका एग्जाम जो 21 तारीख को होगा, 2:30 बजे से 4:30 बजे शाम को। ओके, और इसमें क्या आएगा आपका 10+2 का कोर्स आएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। और अगर आप मैथ्स से हैं तो पीसीएम पढ़ेंगे, ठीक है। मतलब ये मैथ्स और बायो दोनों के लिए ही कोर्स ओपन है, पैरामेडिकल कोर्स, ठीक है। बीएससी का जो पैरामेडिकल बीएससी प्रोग्राम है ये मैथ्स वाले स्टूडेंट्स भी इसको फिल कर सकते हैं और बायोलॉजी वाले भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप मैथ्स से हैं तो अपना पीसीएम पढ़ें 10+2 लेवल, यानी कि क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ। और अगर आप बायोलॉजी से हैं तो अपनी क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ की जो है अपना पीसीबी वाला ग्रुप पढ़ें, ठीक है। तो इसमें आपका जो है फिजिक्स के 25 क्वेश्चंस आएंगे, केमिस्ट्री के 25 क्वेश्चंस आएंगे, और अगर आप बायोलॉजी से हैं तो बायो के 50 क्वेश्चन और मैथ्स से हैं तो मैथ्स के 50 क्वेश्चन। तो आपका जो है बायो और मैथ्स जो है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, यहाँ पर 50% इसका वेटेज है, ठीक है। यहाँ पर भी आपका 100 क्वेश्चन का पेपर होगा, यानी कि 100 मार्क्स का पेपर होने वाला है और 2 घंटे का ही पेपर होगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग इसमें भी नहीं है। अगले हम बात करें तो वो है हमारा एमएससी, यानी कि जो आपका पैरामेडिकल कोर्स जो है एमएससी के लिए, एमएससी प्रोग्राम के लिए होने वाला है। तो ये भी जो आपका एग्जाम होगा 21 तारीख को ही होगा, 2:30 बजे से 4:30 बजे तक होगा, 100 क्वेश्चन होंगे और ये 100 क्वेश्चन होंगे उसके जो भी आपने बीएससी में अपना पढ़ रखा है, ठीक है। यहाँ पर आपका इलेवन ट्वेल्थ से कोई मतलब नहीं है, जीके वगैरह से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आपको वही पढ़ना है जो आपने बीएससी पैरामेडिकल अपने कोर्स में पढ़ रखा है, वही आपका एमएससी पैरामेडिकल के एंट्रेंस में पूछा जाएगा। यहाँ पर भी आपके 100 क्वेश्चन होंगे, 2 आवर्स का पेपर होगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो ये हमने सारे ही एग्जाम जो भी होने वाले हैं उसके Exam Pattern के बारे में हमने अच्छे से समझ लिया है। कोई भी डाउट होता है मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं, मैं आपको पक्का उसका आंसर दूंगा, ठीक है। और मैं इसके बाद जो है वीडियोस बनाऊंगा उस पर कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, कौन से सब्जेक्ट कहाँ से पढ़ने हैं और कितना पढ़ना है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना है, ठीक है। और बस यहीं पर इस वीडियो को एंड करते हैं। So thank you and have a nice day.